पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है सब को साक्षर बनाना है अब तो शोशन से लड़ना है नया समाज हमें गड़ना है प्रगती की रह पर चलना है सपनों को साकार बनाना है पढ़ना है पढ़ना है सब को साक्षर बनाना है नमस्कार दीजी हम फिर हाजर है ग्यानदीब के साथ ये तो आप सभी ने गौर किया होगा कि साक्षर बनाना है सिर्फ यही नहीं है कि आप बसका नंबर पढ़ सके चिठी लिख सके अस्ताक्षर कर सके ये अपना हिसाब किताब कर सके साक्षर तावियान का सबसे पहला मकसद ये हैं कि आप साक्षर होकर एक बहतर जिंदगी की ओर बढ़ सके खजुराहो जो विश्व विख्यात है अपनी शृत कला के लिए वहाँ भी कोशिश यही की जा रही है कि साक्षर होने के बाद वहाँ के लोगों का जीवन स्तर सुधर जाए खजराहो जहां के मंदिर अपनी मूर्तिकला के लिए विश्व विख्यात हैं यूँ तो खजराहो एक छोटी जगह है लेकिन एक बड़ा परेटन इस्थल होने के कारण यहां का माहौल बहुत कुछ शहर जैसा है बिश्व प्रसिद परेटन इस्थल होने के कारण यहां पर देशी विदेशी परेटन बहुत अधिक संख्या में आते हैं जो यहां के आसपास के इलाकों में भी घूंते नजर आ जाते हैं यह है खजराहो का रिहाईशी इलाका है तो यह भी भारत के आम कस्पों की तरह हैं लेकिन इस पर परेटन इस्थल होने का फर्क पड़ा है परंत अधिक मात्रा में नहीं कस्पा नाम से ही समझा जा सकता है कि यहां भी हर कस्पे की तरह हैं गरीबी असिक्षा बेरोजगारी और भुकमरी जैसी तमाम समस्याएं होंगी और इनी सब समस्याओं के चलते लोगों का ध्यान कभी अपनी सिक्षा की तरफ गया ही नहीं और ना ही उन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाने की कोशिश की कारां जब खुद ही सिक्षित नहीं थे और ना ही सिक्षा के फायदों को पहचानते थे तो अपने बच्चों को सिक्षित करने में भी उनकी कोई रुच नहीं थी लेकिन अब यहां के लोग जागरूख हो रहे हैं और अब तो यह अपने लड़कों को ही पढ़ने नहीं भेशते बलकि लड़कियों को भी पढ़ाते हैं और यह सब कुछ हो पाया है सिर्फ साक्षर्ता के कारण यह है यहां का जनसिक्षा केंदर पढ़ना बढ़ना अंदोनन के तहत जब महिलाओं ने यहां चल रहे साक्षर्ता केंदर पर आकर पढ़ना शुरू किया तब उनकी समझ में आया कि पढ़ाई करना औरत के लिए क्यों जरूरी है रिजवाना खातून कहती है कि औरत पढ़े तो किसी की मोहताज नहीं रह सकती और जब एक बार पढ़ने का चसका लगा और मजा भी आने लगा तो अब हाल यह है कि समय होते ही सभी महिलाएं पढ़ने के लिए केंदर पर खटा हो जाती है और अब यह किताब भी बहुत मंद से पढ़ती है और क्यों ना पढ़ें साक्षरता से हो रहा फाइदा अब इनकी समझ में जो आ गया है और अब तो सब साक्षरता के फाइदे ही गिनाती है इस साक्षरता केंदर को चला रही है उशा खरे यह बताती है कि पहले औरतें पढ़ने नहीं आती थी इनकी सास पुराने विचारों की होने के कारण इनको केंद पर पढ़ने नहीं भेशती थी तब इनको समझाया कि पढ़ोगी तो लोन मिल जाएगा यह कहती है कि शुरू में तो औरतें पैसे के लोग में यहां आई मगर धीरे धीरे वो साक्षरता के फायदों को पहचान गए और अब तो अपने मंद से पढ़ने आती हैं साक्षरता के बाद उनमें आ रहे बदलावों को बताते हुए वे कहती है अब उनलोगे बहुत परिवरतन हो गए वो बोली कि हम पम से कम जाते हैं तो घर में अपने बड़ों की मतल़ है उजट पर बाद बड़ों को बताते हैं खान पान में आ गया है रहन सहन में महिलाओं में आ रहे बदलावों को और उनके विचारों में आ रहे परिवर्तनों को देखकर ऐसा लगता है कि जिस दिन महिला पूर्ण रूप से साक्षर हो जाएगी उस दिन वो हर छेत्र में पुर्षों के साथ कदम से कदम मिला कर चलेगी अंधिकार में कोई उजाला कर दे इससे बेहतर बात बहला और क्या हो सकती है देखने में सुनने में कहने में हर भाव में इस बात बहुत अच्छी लगती है निरक्षर्टा का अंधिकार मिटाने में जो लोग आगे हैं उनकी कहानिया तो आप सभी ने देखी हैं चले आज हम आपको लिए चलते हैं पंजाब के नवंशा इलाके में जहां हमने अंधिकार मिटाने का एक बहुत ही खुबसूरा द्रिश्य देखा सर पर कलश और उस पर जलती मुंबतियां सजा कर घूमती ये लड़कियां रात के अंधेरे में इस उजाले से गाउं के रास्तों को तो रोशन कर ही रही है साथ ही इसमें लोगों के लिए है एक संदेश की जैसे प्रकाश की एक छोटी सी किरन इन अंधेरों से भरे हुए रास्तों को रोशनी से भर देती है वैसे ही सिक्षा रूपी दिये की जोती उनकी जिन्दगी के अंधेरों को उजालों में बदल सकती है ये संदेश है उन लोगों के लिए जो किसी कारणबश बच्पन में पढ़ नहीं पाए या जिनकी सिक्षा अधूरी रह गई ये हो रहा है पंजाब के गाउं चक कलाल में और यह सारा कारिक्रम यहां कराया जा रहा है चल रहे साक्षरता कारिक्रम के अंतरगत सर पर कलश और मुम्बतियां रखकर ये लड़कियां गाउं में तो घुमती ही हैं साथ ही लोगों को समझाने के लिए उनके घरों में भी जाती हैं और उन्हें सिक्षा के प्रत्यागरूप करती हैं इस तरह समझाने का प्रभाव लोगों पर जल्दी ही सामने आया और अब तो गाउं के लोगों ने साक्षरता के चारों तरफ फैलाए जा रहे संदेश को बखूबी समझ लिया है तब ही तो जब ये लड़कियां सर पर कलश और मुंबतियां रखकर गाउं के रास्नों पर निकलती हैं तो इनके पीछे चलने वाली भीड इतनी जादा होती है कि लगता है पूरा गाउं ही साक्षरता कारकर में अपना सहयोग दे रहा है लोगों में साक्षरता से आ रही जागरुकता का प्रमाण है जगह जगह लिखे हुए साक्षरता के नारे चाहें कोई दीवार हो या दुकान ये नारे हर जगह लिखे हुए मिल जाते हैं क्रशी के लिए मशूर पंजाब के गाउं में पहले लोग सिक्षा को ज़्यादा महत्तु नहीं दिया करते थे कारण था खेती अधिकतर लोग क्रशी करते थे और वे चाहते थे कि उनके बच्चे भी बड़े होकर उनके काम में हाथ बटाएं लेकिन गाउं में चलाए जा रहे साक्षरता कारिक्रम के कारण लोगों ने सिक्षा के महत्तों को पहचाना और अब बे अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भी स्कूल भेज रहे हैं लोग केवल अपने लड़कों को ही सिक्षित नहीं कर रहे बलकि अपनी लड़कियों को भी पढ़ा रहे हैं और उन्हें पढ़ाई करने के लिए गाउं से बाहर भी भेजने लगे हैं यह संभब हुआ है महिलाओं में आई जागरूपता के कारण जो निसंदे साक्षर होने के बाद आई है. यह महिलाएं जान चुकी है कि सिक्षा औरत के लिए बहुत जरूरी है और सिक्षित होने के बाद ही औरत अपने परिवार को बेहतर और सुचार रूप से चला सकती है. इस गाउं में चल रहे है साक्षरता केंदर पर, पढ़ने के लिए जो महिलाएं आती हैं, उन्में से अधिकांश महिलाएं अपना नाम लिख लेती हैं और किताब पढ़ लेती हैं इसके साथ ही वे हिसाब किताब करना भी सीख गई हैं विमला बताती है साक्षर्ता के फायदे जबकि यश्पाल कोर कहती है पढ़ाई करने में बहुत मज़ा आता है महिलाओं में आ रहे ये परिवर्तन साक्षर्ता का ही परिलाम है साक्षर हो जाने के बाद से इन महिलाओं को पढ़ाई करने में इतनी रुच पैदा हो गई है कि ये महिलाओं साक्षर्ता केंदर पर समय से पहले ही आ जाती है और एक दूसरे से बात करके अपनी जानकारियों को और बढ़ाती है महिलाओं की सिक्षा के प्रति बढ़ रही दिल्चस्पी और उनमें हो रहे बदलावों को देखकर सुनीता रानी कहती है सुनीता इस गाउं में चल रहे साक्षरता केंडर में महिलाओं को पढ़ाती है और महिलाओं को नई जानकारियों के बारे में समझाती है साक्षर होने के बाद से यहां की महिलाओं के रहें सेन में फर्क तो आही गया है और सिक्षा ने इनके विचारों को भी प्रहवित किया है यह महिलाओं अब पुराने रीत रिवाजों को तोड़कर नए दौर की तरफ बढ़ रही है जब से मैंने इन औरतों को पढ़ाना शुरू किया है यह बहुत कुछ हो हुई है और इनों ने इस नमे दौर की बहुत सी बाते जान ली है और हर एक प्राने रीत रिवाजों को तोड़कर आगे बद रही है कहते हैं पैसा वो चीज है जो व्यक्ति के अंदर आत्मिश्वास पैदा करता है सिलाई करती इन लड़कियों के चेहरे भी आत्मिश्वास से भरे नजर आते हैं इन लड़कियों को सिलाई सिखाती और इस केंद्र को चला रही परमिंदर बताती है सच है जब से गाउंवाले साक्षर हुए हैं उनमें हर काम के प्रत उत्सा और आत्म विश्वास और बढ़ा है ये उनके अंदर आया आत्म विश्वास ही है कि अब वे हर काम में बढ़ चरकर भाग लेते हैं चाहें वो पढ़ाई हो या सांस्कतिक कारेकरम किसी भी जगा को जो पूरी तरह से साक्षर बनाना हो तो सिर्फ इस बात पर जो नहीं दिया जाता कि वहां रहने वाले जो पीड़ी दर पीड़ी वहां बसते आये हैं वो साक्षरता क्लास में आये बलके उस गाउं में रहने वाले जिन में महां पलायन करने वाले शामिल हैं वो भी इस साक्षरता अभियान में शामिल हो उदारन के तोर पे उत्तरपूर्वी इलाके इवालपूई में नेपालियों को साक्षर करने की कोशिश की जा रही है है तो ये उत्तरपूर्वी राज्य मिजोरम का एक छोटे से गाउं बुवालपूई का द्रिश्य पर यहां बसने वाले ज्यादतर पड़ोसी देश नेपाल से आये लोग है बुवालपूई का मतलब है वाटर होल यानि के वो जगा जहां जानवर पानी की तलाश में आते हैं आज यहां के लोग साक्षर्ता की गंगा का पानी पीने आये हैं उन्हें शायद लग रहा है कि ये पानी पीने से उनकी कई समस्याओं का हल निकल सकता है इस क्लास में पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले सभी नेपाली हैं जाहिर है अपना देश छोड़ कर कोई कहीं और क्यों जाता है नौकरी या रोजगार की तलाश में ये लोग भी नेपाल से यहां नौकरी या रोजगार डूने के लिए आये हैं और पिछले कई दशकों से यहां बस रहे हैं किसी ना किसी काम में वेस्ट है जादा तर लोग तो खेती से ही जुड़े है पर बदलती दुनिया के चित्र पीवी पर देख उनके मन में साक्षर बनने की इच्छा जगी पर पूरी मीजों इन्हें आती नहीं अंग्रेजी भी बस समझ जाते हैं बुलना पढ़ना बिलकुल नहीं आता था ऐसे में जब एक प्रात्मिक स्कूल के अध्यापक प्रकाश थापा ने पढ़ाई के लिए क्लास शुरू की तो बहुत अच्छी प्रतिक्रिया रही कारण ये भी रहा कि थापा इन्हें अंग्रेजी और मीजों के अलावा नेपाले भाशा भी पढ़ाता था सुक बहादू चेत्री दिन बर खेती का काम करता है पर बीच में खुले खेत में जब ये क्लास लगती है तब यहां आकर लिखना पढ़ना भी सीख जाता है कुमारी है तो सिर्फ ग्रहनी हाँ पशू का थोड़ा बहुत काम देखती है इसे क्लास में आने का ये फाइदा लग रहा है कि यहां तीनों भाशाओं को सिखाया जा रहा है फिर भी अपनी ही भाशा में जब जिन्दगी की एहम बातों पर चर्चा होती है या अपने फाइदे से जुड़ी बाते समझाई जाती है तो पढ़ने का मज़ा भी आता है चंदरा बहादूर लामा कहता है कि हमें कीट नाशक या उर्वरक का प्रयोग अब करना होता है तो उन पर लिखे निर्देश पढ़कर ही उनका इस्तिमाल करते हैं यह तो ना लेखा पर हम नहीं जनता है इसलिए पढ़के इसमें क्या फाइदा हुआ उसको कुमारी कहते है कि बच्चों को दवा भी दवाय के पत्ते या बोतल कर लिखे निर्देश के अनुसार ही देते हैं प्रेर्यक प्रकाश थापा कहते हैं कि शुरुवाती दोर में प्रात्मी ज्यान देना उसका मकसद है पर आगे चल कर उन्हें उच्च ज्यान की तरफ ले जाएंगे इनका ऐसा सोचने का ठोस आधार भी है क्योंकि ये विद्ध्यार्थी खुद आगे पढ़ने की तमन्न जाहिर कर रही है कुमारी ग्राजिएशन ज्यान की बीए पास करना चाहती है सुक बहादु चेत्री नौकरी पाने के लिए सीखना पढ़ना चाहते हैं उमेर जस्ती होते जा रहे हैं फिर बात में जितना पढ़ने से भी अपना दिया नौकरी कोई नौकरी तलास करने के फिर भी मिलने के लिए मुश्कीड है देख लीजी क्यांदीप एक बार चल जाता है तो अपनी राश्नी में सभी को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है साक्षरता अभियान में एक व्यक्ति की भूमी का बहुत ज्यादा महत्पूपूर्ण होती है और वो है उस अभियान को चलाने वाले स्वेम से वक्की उसको हर लिहाज में गुरु जी का दर्जा दिया जाता है उसकी हर बात मानी जाती है और उसे बहुत इज़द दी जाती है गुरु जी शब्धी इतना अधरनिया है पर गुरु जी यानी एक शिक्षक की भूमी का बहुत आसान नहीं होती 36 गड़ के सरगुजा इलाके में गुरु जी का कहना कुछ ऐसा ही है ये है उंची निची पत्रीली पहाड़ियों के बीच बसा ओड की जनपत का रामपुर गाउं करीब साथ घरों में बसे आदिवासियों को पढ़ाने का जिम्मा उठाया यहीं के प्रेम कुमार ने वैसे तो सरगुजा जेले में संपून साक्षरत अभियान की शुरुआत 1994 में हो गई थी लेकिन उस समय निरक्षरों की संख्या बहुत ज्यादा थी अब उनमें से पचास प्रतिशत साक्षरत हो चुके पर यह काम बहुत ही मुश्किल का था जब प्रेम कुमार ने इस गेल्ड़ को खोला तो उसकी कक्षा में दर्ज होने के लिए कोई भी प्रौड निरक्षर नहीं आया उसे शुरू में तो बहुत नराशा हुई परंटो प्रेम ने हिम्मत नहीं हारी घर घर पहुंच कर वह निरक्षरों को प्रेरित करता रहा निरक्षर लोगों ने उसे अपनी अपनी समसें सुनाए किसे ने कहा उसे मजदूरी करने जाना है किसे ने कहा कि पढ़ना उसके बस की बात नहीं और किसे ने तो ये कहा कि पाड़षाला में उसे जाने की इच्छा ही नहीं होती परुनतु प्रेम कुमार ने अपनी हिम्मत और लगन से उनके साथ संबन बनाए अपने ही तरीके से उन्हें बांधा, उनके साथ खेतों में काम किया और फिर पढ़ने के लिए प्रेरित किया अज प्रेम कुमार की कक्षा में नियमत रूप से निरक्षर पढ़ने आते हैं और कई लोगों ने साक्षर बनकर काफी फाइदा उठाया है बुनिलाल राजवादे पहले साक्षर हुआ फिर आठ्वी पास की और अब दस्वी क्लास की परिक्षा देना चाहता है पाँच्वी की परिक्षा दी आठ्वी भी पास कर गया अब वो आगे भी बहुत कुछ करना चाहता पढ़ाई लिखाई तो बहुत अच्छा लगता है पहले तो सर मैं अंट पढ़ था पहले भायसा गोरुचर आ रहा था मैं सोचे यह सक्षार्ता माले में लोग को देखा तो मैं वहला कि इन लोग बहुत अच्छा पढ़ रहा है मैं भी इनके साथ पढ़ूँ इसके बाद इनके साथ मैं भी पढ़ रहा था सक्षार्ता में इसी गाउं का रामलाल गाउंवासियों के लिए एक अबुधारन बन चुका है कल तक वो एक अनपर था अनभिग्य था आज साक्षर हो चुका है वह ने सिर्फ दसकत कर लेता है बलकि नियमत तौर पर देश्ट दुनिया की खबरें भी रखता है मां पहले पहले जबाया तो मैं हुआ का कि मैं कर दुसरे जगा परणा तो वहां से जब माये मैशनी को प्रेक्टिस बना हुआ था नहां तरह तो मेरे बात से योग को खो जोएनाना चाहिए मेरा मालाते था। उनका यही कहना था एक लुंत मेरे सक्सक्राइब ही दिए अ Alrighty ! आप этंई नथे करके मीया नक्रेक्ट्री आगल यूव Lazory लापली कहता है कि अब उसे देश्दुनिया का ग्यान हो गया है जब भी वह गाउं से शहर जाता है तो अखवार जरूर पढता है गाउं से पत्रिका खरीद कर पड़ता है इसमें जागरुपता इतनी आ गई है कि ये कहता है कि इसका तो अभी एक ही बच्चा है पर आगे बच्चे नहीं चाहिए देश गरीब है ऐसे में ज्यादा बच्चे का भरन पोशन करना मुश्किल का काम है तो रामलाल सिर्फ इस गाउं के लिए उधारन नहीं देश भर के लिए उधारन है साक्षर हो के कोई क्या करता है उसकी चाएं बढ़ती है आकांक्षाएं बढ़ती है गाउं की और संसार की गतिविद्यों में वो हिस्सा लेने लगता है समाज की कुरीतियों के प्रती और सजग हो जाता है पर ये बाते छोटी जगा के लिए ज्यादा महत्तो पूर्ण होती है आईए चलते हैं भोजपूर ये भोजपूर का आरा शहर है माले और रन्वीर सिनाओं के बीच बर्चस्रवाद की लड़ाई का एक मूग गवा सहर जातिवाद की लड़ाईयों में खून और लाशों पर बोट बैंका गनित भी यही शहर है साथ ही सत्ता के गलियारों में संसकार और सोहार्द का सच भी यही शहर है बावजूद इसके यहां समय भी है और सोच भी है साथ ही है समाज दर समाज के बीच साक्षर्टा की एक लंबी दौर बिहार में करीब धाई दशक यानि 23 वर्स बाद हुए पंचायती चुनाओं में साक्षर्टा कर्मियों का चुनाओं लड़ना ना सिर्फ एक मिशाल है बलकि साक्षर्टा कर्मियों द्वारा साक्षर्टा कर्मियों को जिटाने का प्रयास समाज के अंदर बदलती हुई मांस्क्ता को एक नए परिवेश में ठालने की कोशिश नी है साक्षर्था कर्मियों को चुनाव लड़ना चाहिए बलकि हम तो इस विचार के हैं कि साक्षर्था कर्मियों को ही चुनाव लड़ना चाहिए बाकी लोगों को नहीं लड़ना चाहिए क्योंकि और उसका कारण है कि साक्षर्ता के माध्यम से ये प्रारम से एनेलेम का भी ऐसा कहना है और हम लोग का भी दृष्टि कुन था कि साक्षर्ता सिर्फ पढ़ाने लिखाने का कारेक्रम नहीं है बल्कि ये व्यापक सामाजिक परिवर्तन की दिशा में एक पहल है च्षार्ता के वालेंटियर्स आपना हाथ जगर्नाथ के फार्मूला को अपना रहे हैं वे शरम दान से विद्याले के मर्मत कर रहे हैं गरामिन पुस्त काले का निर्मान हो या गाउओं में तूती हुई सड़कें साक्षर्ता के व抱शिट इसके मर्मत करते हैं आरा के गाउं दरगाउं में छोटे-छोटे निर्मान का एक जन्हित सिल्सिला चल पड़ा है सरकार और प्रशासन पर निर्भर रहना यहां के साक्षरता कर्मियों की आदत में मानो सुमार नहीं है इस लग्रेरी के पुष्ट काले के लिए मैं अपना सहयोग दिया सरम दान के रूप में जब हम लोग जाग रूख हुए अब जितने लोग जब इस बाम मामले में आगे आया और समाज के जो यह भोर संस्था थी जो इस बैनर तले हम लोग तो कुछ करने के हम लोगों ने ठाना और इससे यह हुआ कि हमारे गाउं में जो बहुत बर सो पहले लाविरी था जो खत्म हो चुका था पुष्ट काले उसको हम लोगों में सरंदान से एके कीटा जोड़कर और उससे में परसासन में जो जिला धिकारी महोदे थे जो इस अभियान के अध्यक्स थे और इस पुरा जो सहजोगी प्रखंडस्तर से पता धिकारी लोग थे उनका भी सहजोग रहा और हम लोगों ने एक विसालतम प पढ़ाई लिखाई का कारिक्रम नहीं समझा बस यहीं कारण है कि साक्षर्ता भोजपूर के विकास का एक माध्यम बन गया है साक्षर्ता भियान के साथ हम लोग चला रहे हैं और इसका असर भी देखने को मिला है जागरुकता कहा है जागरुकता है जैसे आप वोट का अधिकार है व्हाँ आप पंचाय चुना वोने जा रहे हैं तो आप अभी अगर जाएंगे देहातों में तो लोग यागरूख हैं, अपने अधिकार के परती, अपना नाम वोटर लिस्ट में लाने के परती, सुरक्षा के परती, बाकि जितनी इससे जूड़ी हुए समस्या हैं, कैंडिडेट के परती, ये हैं चंद्रावती, जैसा नाम वैसा ही गुण है इन में, पहले तो चंद् चंद्रावती बिल्कुल अंगुठा छाप थी, अनपढ़ गवार, बाद में खुद भी पढ़ समझ कर नवसाक्षर हुई, और फिर जुट गई गाउं घर की दूसरी महिलाओं को पढ़ाने में, बहूत जल्द ही गाउं घर की महिलाओं के दिल में चंद्रावती ने अप कोई भी प्रत्याशी खड़ा नहीं हुआ, और परिनाम आने से पुर्वी चंद्रावती सर्व सम्मती से बन गई अपने गाउं के पंचायत की मुख्या, जी पहले बाचा एक रसाब एती पाड़ने रहे कि जब जाँ, बाचा तक, अपन नाम सही करे भार, हम पाड़ लेन ये है सक्ष्यारों, महिलाओं का एक चेतन सील संगठन भोजपूर में बहुर से जुड़ा होने के बावाजूद सक्ष्यारों का उद्देश महिलाओं को उसके अधिकार और कर्तबे के प्रती सजग कराना है चाहर दिवारी के भीतर रहने वाली उन औरतों को बाहर निकालना है, जो वक्त की मारी हुई है ये था हमारा आज का ग्यानदीब ग्यानदीब के अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ खास शेत्रों की खास बातों के साथ तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, नमस्कार पढ़ना है, पढ़ाना है, सब को साक्षर बनाना है पढ़ना है, पढ़ाना है, सब को साक्षर बनाना है